मेरे देवे स्वासियों तुम्हें सादर परणाम। आप देख रहे हैं ऐर्वेज के चमच का आज काल समय में आदमी की उमार तो कम होती है। बोजन के अवाओ के कारण पूरे पोसक तता उन्हें मिलने के कारण समाज के अंदर अरेक व्यक्ति का चेरा खराब हो जाता है। और चेरे के उपर जूईयां पढ़ जाती हैं कमजोर होता है और प्रेशान होता है। जैसे मेरे अपने चेरे पर देख सकते हो। यह तो कुछ उमर के इसाब से होती है। परंतु इन चुर्यों को भी ठीक किया जा सकता है। मेरे अपने बार्त वरस के अंदर होता है एक वरस है जिसका नाम है सरफूक्का। जो एक जारी दार पोदा होता है और सरफूक्य की पचान क्या है। मेरे यहां और एक जितने भी छोटे बड़े पेड़ पोदे होते हैं यह जारी होते हैं। उनके जो फल लगते हैं फल लगकर नीचे की तरफ जुके होते हैं। सरसार में एक जड़ी बूटी जिसका मैं जिकरा करना हूं जिसका नाम है सरफूक्य। और सरफूक्य क्या होता है जारी दार पोदा होता है। और इसके फ़ल लगने के बाद उपर की तरफ होते हैं सलफूके के जो छोटे पते होते हैं चने के पत्तों से मिलते जुलते होते हैं और चने के पत्ते छोटे होते हैं चने के पत्तों से तीन गुणा बड़े पत्ते होते हैं सर्फूके का उप्योग क्या है इस्तरी अपनुस दोनों इसका प्रियोग कर सकते हैं सर्फूके का प्रियोग करने के बावजूद अच्छी तरह से अगर इसका चूरन को कूट कर और हम सुबह से पानी के साथ ले करके और उपर से दूद्ध पीएं तो मुग की जितनी वी जूरिया बनी हुई है और अच्छी तरह से ठीक हो जाती है इसके बीज के आकर्ति कैसे होती है जैसे दाम जो मिस्री होती है उसे मिलती जुत्ती होती है और इसका परियोग किया जा सकता है और इसके जो पके में बीज हैं उनको पानी में बिगोड़कर खाया जा सकता है उपर से दूद्ध या दूद्ध में गीड़ डाल कर लेना होता है और बिलकुर जो मुग की जो जूरिया है वो समात हो जाती ह प्रकाश बैट, ग्यानतारा कालोनी, नज्दीक बडी नहर, ग्यानतारा रोड, जीन्द हर्यान, फोन नमबर्स 09466254102, 09416556366.